कहाणी गलत गढदी, पूरी कहाणी गलत बताई अगर दुनिया के लोग सही कहाणी बताते तो भतीजा और बुओ आ का सम्बंध खराब नहीं होता। कहानी गलत थी ना लोगों ने कहा हिनका शिपु ने अपनी बेहन से कहा बेहन तु अपने भतीजे को गोदी में रखकर बेड़ जा और चादर ओड़ कर बेड़ जाना तु बच जाएगी तेरा भतीजा जल जाएगा तो बुआ भतीजे को जलाने के लिए गोदी में लेकर ब नाम क्या है कथा वालों ने कह दिया हिनका जिबुगी बेंती होली का वो अपने भती जी पहलात को गोदी में लेकर बेड़ गई वो पहलात को हाती के पाओं के नीचे डाला खोलते तेल में डाला अगनी में डाला इसमें डाला उसमें डाला नहीं मरा आकरी में अपनी बेहन से का होलीका तो अपने भती जे को गोदी में लेकर बेड़ जा पेले उस होलीका का असली नाम तो लाओ जिस होलीका का नाम विश्णोपुराण में दूंडा लिखा है क्या नाम लिखा है दूंडा होलीका का असली नाम लिखा है विश्णोपुराण में दूंडा इसलिए आ आसमें एक ब्रमाजी की त्यादर थी, जिसको ओड कर बेड़ जाती थी, तो आगी में जल नहीं सकती थी, डूंडा ने देखा, चारों तरफ से आगी लग गई, मेरा भतीजा जल जाएगा, तो बुआ को लगा, मेरा भतीजा जल जाएगा, बुआ वो होती है, जो दुआ दे और बुआ खुद जल गई, पर अपने भतीजे को नहीं जलने दिया, ये कता है, पर लोगों ने उसको पूरी पलड दिया, पूरा पलड दिया, बुआ कब जलाई अपने भतीजे को, आप में से इतनी सारी बुआ बिटी हैं, कभी अपने भतीजे को अपशब्द का, कभी अपने भतीजे को बद्दुआ दी, नहीं, जब भी भी बोलती हो, मेरा भतीजा को फले फूले, भगवान करता करे, मेरे भाई जैसा नाम कमा है, मेरा भाईया कितना नाम कमा था, वैसा मेरा भतीजा नाम कमा है, तो भतीजे को चाहिए, जब बुआ घर में आए, तो अपन बुआ को, तो मम्मी कहेगी तू अपनी बेहन को देना, बुआ को क्यों दे रहा है, तो कह देना, अगर आज में दूँगा, तो उसके भी भतीजे उसको देंगे, यह हमारे यहां करम चालू होना चाथ पर करे क्या चार भाई एक साड़ी बेहन को जब देते हैं पेक करके पूरी पेकिंग पूरी अच्छी बड़ी आवाली है साड़ी अगर डिली डिली दिखे तो उसमें कपड़ा भी फैसा दे, कागा है जोड़ करके और पेकिंग करके और चार भाई एक साड़ी चारो भाई राखी बन बानने के बाद एसे हाथ लगा के देते हैं जैसे पूरे पूरे की प्रॉपटी दे रहा हूं किसी ने पूछा कि क्योरे चारो भाईयों ने मिलके एक साड़ी दे अभी हमें एक ही तो घर में रहते हैं सब एक हैं तो एक काम करण करो एक थाली खाने की लगाओ एक भाई खाना खाये भागी के सब तच कर के बेढ़ जाओ कि एक ही जगह तो रहे रहे हो एक ही थाली में का Region तुम्हारे टच करने से चार भाई का एक साड़ी में हिस्सा हो गया तो तो तुम्हारा समोसा तुम खाओ बागी के तीन भाई टच करके बेठें पेट नहीं पड़ा रहे है अपने को क्या करना अपन तो अपनी साड़ी ओड़ो दादा तो गुरुजी हमने का क्या है सारे तेवार फीके हो गए ओली आ रही है लगी नीरियां की ओली जैसा है दिव अपने का रंग अपिका नहीं हुआ है बसस्त। अल्यां को बंढेक हुए है मिघृत वही है गुजिया पपड़िया होई है खुर में चकरी गई इतनी इडसा भराती गई कि वह को करण कि कारण उस अहम के करण तो में अपने मीruktिन कि ना यह कंता है तुमारा अपने घर से पाहर कि नहीं भिख अंकिना इपक up Jeff जनाशा आगया जनासा पूइए ईतने भी आई पी ओगा इतने भी आई पी हो गए कि अपने तेहवारों से वी दूर हो गए मेरा निए ने हो ली का तेवार आ रहा है अपूज जङका मेरी वह सुंद्धार की सट होली होती थी महादेव कई कछी थे महादेव की आई थी सबस्क्राइब गणाई म ber arise ले निवासियों से निवेधन करना चाओंगा अब वो पुरानी को बन कर माय कीुक्राइब को मिन दिया ग्या है शुव मंदर में जाना है चम्धन का जल शिव को एक लोटा चड़ाने एक बात अपनी जिन्द की मोतार कर रखो संकर भगवान को घी का दिया भी लगाओ तो तुमारे घर में जो असली घी हो थोड़ा सा भले एक पति लगा भले इतनी से बति जलाओ पर असली घी की जलाओ शिवजी को अगर चंदन भी लगा रहे हो तो चलाओ शंकर भगवान को चावल भी चड़ा रहे हो तो असली चलाओ शंकर भगवान को अगर श्टगंद भी चड़ा रहे हो तो असली चड़ाओ केमिकल का कोई चीज मेरे महादेव को मत चड़ाओ जिससे भगवान शिव की मूर्थी नश्ट हो ऐसी कोई चीज मेरे प्राद समय प्राद समय है